देखो ये क्वेश्चन भी ए आई ट्रिपल ई में पूछा गया था। पहले क्या था, ए आई ट्रिपल ई और आई आई टी एग्जाम अलग अलग था, अब तो कंबाइंड हो गया है। लेकिन अच्छा क्वेश्चन है, हालांकि थोड़ी लैंग्वेज में कंफ्यूजन है यहाँ पर, इसलिए बताना जरूरी है। देखो ध्यान दो, क्योंकि ये क्वेश्चन हर जगह आपको दिखाई देगा। देखो जैसे एस एक सेट है, S is partition into three sets A B C of equal size, है ना। अब देखो जैसे एस के तीन हिस्से किए गए, है ना, तीन हिस्से किए गए A B C equal size. Equal size का मतलब जैसे मान लो ये हमारा सेट ए है, ठीक है, ये बी है और ये सी है। इक्वल साइज के तीन हिस्से किए गए। इक्वल साइज के तीन हिस्से का मतलब ए में तीन एलिमेंट लेना है, बी में भी तीन लेना है और सी में भी तीन एलिमेंट लेना है। और ऐसे लेना है कि तीनों का यूनियन एस आ जाए, A union B union C S आ जाए। मतलब, मतलब हर एक एलिमेंट ए बी या सी में रखना ही रखना है, है ना। और तीनों का इंटरसेक्शन फाई हो जाए, मतलब तीनों में कोई एलिमेंट कॉमन ना हो, है ना। दो कंडीशन है, यूनियन एस आ जाए और इंटरसेक्शन फाई हो, है ना, दो कंडीशन है। तो number of ways of partition निकालना है, है ना। देखो अब यहां पर जैसे ध्यान दो कि यूनियन एस होना चाहिए, मतलब हर एक एलिमेंट ए या बी या सी किसी में रखना ही रखना है, और उनका इंटरसेक्शन फाई है। मतलब जैसे अगर हमने एक एलिमेंट को ए में रखा तो बी में नहीं रख सकते, बी में रखा तो सी में नहीं रख सकते, है ना। देखो ध्यान दो, ऐसा सवाल मैंने सेट वाला पहले कराया था आपको, है ना, ऐसा क्वेश्चन सेट वाला मैंने पहले कराया था आपको, लेकिन वहां पर अकेली अकेली कंडीशन होती थी, जैसे या तो यूनियन एस के बराबर हो या इंटरसेक्शन फाई हो, ऐसी कंडीशन थी। तो हम लोग क्या करते थे, जैसे एक एलिमेंट को उठाते थे और कहते थे भाई उसको रखने के तरीके क्या हैं, या तो ए में आएगा या बी में आएगा या सी में आएगा, ऐसे हम लोगों ने किया था, ठीक है। अब यहां पर यूनियन भी एस के बराबर है, है ना, तो ये भी कंडीशन हमें थोड़ा ध्यान देनी है। तो कितने पार्टीशन ए के हो सकते हैं, देखो ध्यान दो। अब जैसे इसमें क्या हो रहा है कि पहली बात तो ये कि ये लिमिटेड एलिमेंट्स हैं। जैसे वो जब मैंने क्वेश्चन कराया था वहां पर तो बताया था कि एक एलिमेंट कई जगह भी जा सकता है, जैसे हो सकता है वन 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 तीनों में रख दें, ऐसा हो सकता था वहां पर। लेकिन यहां पर ये बारह के बारह ही एलिमेंट है, लिमिटेड एलिमेंट्स हैं, मतलब एक एलिमेंट को दो बार यूज नहीं किया जा सकता इस सवाल में, ये बात ध्यान देना। अच्छा, A B C sets हैं और तीनों के नाम दे दिए गए, तीनों के नाम दे दिए गए, इसका मतलब ये समझो कि ये तीन अलग-अलग ग्रुप हैं, है ना। तीनों को नाम दे दिए, तीन अलग अलग ग्रुप हैं ये, मतलब तीन आदमी हो गए ये। तो बारह अलग अलग चीजें तीन आदमियों को बांटनी है और ऐसे बांटनी है कि उनको चार चार चीजें मिले, क्योंकि देखो इक्वल बांटनी है, इक्वल तो इक्वल बांटनी इसका मतलब सबको चार चार एलिमेंट मिलना चाहिए, है ना। तो बारह चीजें हैं, तीन आदमियों को बांटनी है और ऐसे बांटनी है सबको चार चार मिले, तो क्या हो गया बोलो, ट्वेल्व फैक्टोरियल, तीन आदमियों को बांटनी है चार चार मिले, तो four factorial, four factorial, four factorial. देखो एक्चुअली ये तीनों अलग अलग हैं, ग्रुप नहीं है, ये अलग अलग ग्रुप है, क्योंकि तीन आदमी हैं, उनको नाम दे दिए ना एबीसी। तो थ्री फैक्टोरियल और तीनों को बराबर चीजें मिली हैं तो फिर थ्री फैक्टोरियल, तो कैंसिल हो गया, तो क्या हो गया twelve factorial, four factorial, four factorial, four factorial. तो देखो ये हमारे क्वेश्चन का फाइनल आंसर आ गया, है ना, क्योंकि ये तीनों अलग अलग हैं, ध्यान दो, ये तीनों एक जैसे नहीं, तीनों अलग अलग हैं, तो इसीलिए थ्री फैक्टोरियल इंटू भी करेंगे और डिवाइड क्यों किया, क्योंकि तीन लोगों को बराबर बराबर चीजें मिली, सब में चार चार एलिमेंट आने चाहिए, क्योंकि तभी वो इक्वल साइज के पार्टीशन होंगे, ध्यान देना। तो ये हमारे क्वेश्चन का देखो फाइनल आंसर आ गया है ना। तो लैंग्वेज थोड़ी कंफ्यूजिंग है, इसलिए मैंने बताना यहाँ सही समझा, क्योंकि ये क्वेश्चन हर बुक में आपको अलग अलग तरीकों से मिलेगा। लिखो बच्चों ध्यान से इसको।